नमस्कार आपका स्वागत देदार नामा टीवी पे मैं पूनम आपके साथ इन ने भारत के आखरी पत्रकार को भी देश चोड़ने का आदेश दे दिया है यह पत्रकार नियूस एजिनसी पीटी आई का है और उसके चीन में रहने से सम्मधि डॉक्यूमेंट्स को रिन्यून नहीं किया गया है चीन का आरोप है कि भारत में उसके जर्नलिस्स से सही बरताव नहीं किया जाता लहाजा वो भी सक्त कदम उठाने पर मजबूर है हाला कि सम्मध को चीन के रुक में कुछ नर्मीद देखी गई उसकी फॉरेन मिनिस्ट्री ने कहा अमीद है दोनों देश इस तरनाव को दूर करने के लिए बीचका रास्ता निकालेंगे मेराल भारत से पहले यही सलुक अमेरिका उस्ट्रिया के साथ भी किया जा चुका है रोनाल्ड ट्रम जब प्रेसिडेंट थे तब उन्होंने चीन की इन हरकतों को माकुल जवाब दिया था सुमवर को पहली बाद चीन के विजश मंद्राले ने दोनों देशों में पत्रकारों को लेकर चल रहे तरनाव पर रियक्शन दिया फोरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन वांग वैनबीन ने कहा हालिया कुछ सालों में चीन के पत्रकारों के साथ भारत में सही बढ़ताव नहीं किया गया वह बेदबाव का शिकार हुए इसके बावजुद हमें उम्मीद है कि भारत हमारे पत्रकारों को वीजा जारी करता रहेगा वांग ने कहा हमें ये उम्मीद करते हैं कि भारत में हमारे जर्नलिस्ट के लिए जो परिशानिया पैदा की जाती है उन्हें खत्म किया जाएगा इसे हालात बनाए जाएंगे जिसे दोनों देशों के पत्रकार एक दूस्टे के देश में सुकुन से काम कर सके